तो दोस्तों Ipl 2024 में कल एक ब्लॉकबस्टर मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस के बीच खेला गया और इस ब्लॉकबस्टर मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हार का सामना करना पड़ा। मुंबई इंडियंस ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हराकर प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के रास्ते और भी आसान कर लिया, जबकि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के लिए और भी कठिन हो चुका है प्लेऑफ में क्वालिफाई करना। तो ऐसे में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अब कितने हैं चांसेस, यहां से कितने अंक और चाहिए रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं Mumbai Indians, Chennai Super King, Gujarat Titans, बाकी सभी टीमों का प्लेऑफ में क्वालिफाई करने का पूरा Scenerio क्या है, किस टीम के कितने चांसेस है, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों IPL से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस टीम की जिसके प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस सबसे ज्यादा है, जो कि है राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स ने पांच मैचों में आठ अंक हासिल कर ली है, चार मैच जीत करके। अभी इस टीम को नौ मैचों में से चार मैच जीत करके आठ अंक और हासिल करना है, तब इस टीम के पास सोलह अंक हो जाएंगे और सोलह अंकों के साथ ये टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। अगर वही ये टीम पांच मैच जीत करके दस अंक और हासिल करती है तो अठारह अंकों के साथ ये टीम ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वैसे इस टीम के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के जो चांसेस है अस्सी से पचानवे परसेंट नजर आ रहे हैं। वहीं राजस्थान रॉयल्स पॉइंट्स टेबल में सबसे पहले नंबर पर भी बनी हुई है। वहीं बात करें कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स की, तो कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स ये दोनों ही टीमों ने चार चार मैचों में छह छह अंक हासिल कर लिए हैं, तीन तीन मैच जीत करके। अभी इन दोनों टीमों को दस दस मैचों में से कम से कम पांच पांच मैच जीत करके दस दस अंक और हासिल करना है, तब दोनों टीमों के पास हो जाएंगे सोलह अंक और सोलह अंकों के साथ ये टीमें प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। दोनों टीमों का नेट नेट प्लस में बेहतरीन है। वैसे दोनों टीमों के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है सत्तर से अस्सी परसेंट दिखाई दे। जहां पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स है, तो वहीं दूसरे नंबर पर जो है केकेआर है। बात करें चेन्नई सुपर किंग और सनराइजर्स हैदराबाद की, तो चेन्नई सुपर किंग और सनराइजर्स हैदराबाद दोनों ही टीमों ने पांच पांच मैचों में तीन तीन मैच जीत करके छह छह अंक हासिल कर लिए। अब ये दोनों टीमों को नौ नौ मैचों में पांच पांच जीत करके दस दस अंक और हासिल करना, तब ये दोनों टीमों के पास सोलह अंक होंगे और सोलह अंकों के साथ टीमें प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। अगर दोनों टीमों को छह छह मैच में जीत मिलती है तो दोनों टीमों के पास अठारह अंक हो जाएंगे और अठारह अंकों के साथ ये टीमें ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वहीं अगर ये दोनों टीमों को आने वाले चार या फिर पांच मैचों में हार मिलती है तो ये टीमें प्ले ऑफ से भी बाहर हो सकती है। वैसे चेन्नई सुपर किंग और सनराइजर्स हैदराबाद के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 60 से 70 परसेंट दिखाई दे रहे हैं। जहां Chennai super king points table में चौथे नंबर पर है तो इस सनराइजर्स हैदराबाद पॉइंट्स टेबल में पांचवें नंबर पर अभी। बात करें गुजरात टाइटंस की तो गुजरात टाइटंस के छह मैचों में छह अंक, इस टीम ने तीन मैच जीता। अभी इस टीम को दस अंकों की और तलाश है, यानी कि आठ मैचों में से पांच मैच जीत करके दस अंक और हासिल करना, तब इस टीम के पास सोलह अंक हो जाएंगे और सोलह अंकों के साथ साथ गुजरात टाइटंस को अपना नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं गुजरात टाइटंस के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है पचास से साठ परसेंट दिखाई दे रहे हैं। बात करते हैं मुंबई इंडियंस की तो मुंबई इंडियंस ने कल के बेहतरीन मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को हराकर प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के रास्ते पूरी तरह से कायम रखे। मुंबई इंडियंस जो पांच मैचों में दो मैच जीत करके चार अंक हासिल कर लिए। अभी इस टीम को नौ मैचों में से छह मैच में और जीत हासिल करनी होगी, तब इस टीम के पास सोलह अंक होंगे और सोलह अंकों के साथ ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। लेकिन साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट भी और बेहतरीन करना होगा। जहां मुंबई इंडियंस पॉइंट्स टेबल में सातवें नंबर पर पहुंच चुकी है तो इस टीम के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है अब चालीस से पैंतालीस परसेंट दिखाई दे रहे हैं। और अब बात करते हैं पंजाब किंग की तो पंजाब किंग के पांच मैचों में चार अंक हैं, दो मैच इस टीम ने जीता है। अभी इस टीम को नौ मैचों में से छह मैच में और जीत हासिल करनी होगी, साथ में थोड़ा नेट रन रेट भी अच्छा करना होगा, तब इस टीम के पास सोलह अंक होंगे। सोलह अंकों के साथ साथ इस टीम का नेट रन रेट भी बेहतरीन होता है तो ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। वैसे इस टीम के प्ले ऑफ में जगह बनाने के जो चांसेस है तीस से चालीस परसेंट दिखाई दे रहे हैं। और अब बात करते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के छह मैचों में दो अंक इस टीम ने अब तक मात्र एक मैच जीता है। अभी आठ मैचों में से सात मैच जीत करके चौदह अंक और इस टीम को हासिल करना है, साथ में थोड़ा नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा, तब ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। अगर आने वाले रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु अपने सभी आठ के आठ मैच में जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को अगर आने वाले तीन से चार मैच में और हार मिलती है तो ये टीम प्ले ऑफ की रेस से बाहर भी हो सकती है। वैसे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है तीस से पैंतीस परसेंट दिखाई दे रहे हैं। दिल्ली कैपिटल के पांच मैचों में दो अंक इस टीम ने भी अब तक एक मैच जीता है। अभी नौ मैचों में से इस टीम को कम से कम सात मैच में और जीत करके चौदह अंक और हासिल करना है, साथ में थोड़ा नेट रन रेट भी अच्छा करना होगा, तब ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर सकती है। वहीं अगर दिल्ली कैपिटल को आने वाले तीन से चार मैच में और हार मिल जाती है तो ये टीम प्ले की रेस से बाहर भी हो सकती है। दिल्ली कैपिटल के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 25 से 30 परसेंट दिखाई दे रहा है और दिल्ली कैपिटल पॉइंट्स टेबल में सबसे आखिरी नंबर पर भी है। तो दोस्तों ये रहा Ipl 2024 के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के सभी सिनेरियो। तो आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है Ipl 2024 के प्ले ऑफ में कौन सी वो चार टीमें रहेंगी? क्या वो राजस्थान रॉयल्स, के के आर, एल एस जी या फिर सी एस के रहेगी या फिर कोई और टीम? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। दोस्तों इस वीडियो में इतना। अगर आप वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.